मैं तीन निर्दलिये विधाय को द्वारा कॉंग्रेस को समर्थन देने पर हर्याना के पूर्व मुख्यमंत्री और करनाल लोगसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी मनोहर लाल खटर ने कहा कि वो निर्दलिये हैं हम क्या कर सकते हैं कॉंग्रेस अपनों को समाल कर रखे जिस दिन हिसाब खुल गया उस दिन इनको समझ में आएगा कि हमारे संपर्क में कितने हैं अगर आव विश्वास प्रस्ताव भी लाएंगे तो कॉंग्रेस ही गिरेगी उनके और बाकी दलों के कितने लोग हमारे साथ खड़े होंगे ये उन्हें नहीं पता हमें पता है जैसे आप लोग देख रहे हैं कि गाउ में सैकुडों की संख्या में लोग आ रहे हैं बड़े उत्सा से यानि इस स्यात्रा का स्वागत कर रहे हैं आश्वाशन दिला रहे हैं कि हर गाउं में जितनी जीत पहले भाजपा की हुई है उससे ज्यादा जीत करने का आश्वाशन मिल रहा है यह सारे इसे हैं जहां पिछले तीन चुराओं में भारती जन्ता पार्टी को सब ने और भारती जन्ता पार्टी को जीत बिलाई है इस बार भी सब लोग का स्वाशन है कि भारती जन्ता पार्टी को जीत मिलेगी पहले से ज़्यादा वोटों से मिलेगी और मुझे पुरा विश्वास है कि करनाल लोकसवा भी अन्य सब लोकसवाएं भी दस लोकसवा के और एक विधानसवा करनाल का कमल का फूर किलाके और हम मोदी जी के जुले में चार जूर को डाले हैं